नमस्कार दोस्ता, आज हम जिस रश्णा की कुछ पंक्तियां आपके समझ प्रस्तुत करने जा रहे हैं, उसका नाम है रश्मी रथी रश्मी रथी की रश्णा दिनकर जी द्वारा की गए थी आजखल के समय में मेरे ख्याल से कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं होगा जिसने रश्मी रथी की कुछ पंक्तियों को सुना नहीं होगा ऐसा ज़रूर हो सकता है कि उसको ग्यात ना हो कि उसने जिन पंक्तियों को सुनाया और रश्मी रथी की है तो हम आपको बता दें कि इस रचना में साथ सर्ग है साथो सर्ग में कर्ण के बारे में लिखा गया है चलिए हम प्रथम सर्ग की कुछ पंक्तियों से शुरुवात करते हैं जै हो जग में जले जहां भी नमन पुनीत अनल को जिस नर में भी बसे हमारा नमन तेज को बल को किसी व्रिंत पर खिले विपिन में पर नमस है फूल सुधी खोजते नहीं गुडों का आदि शक्ति का मूल उच नीच का भेदन माने वही स्रेष्ट ग्यानी है दया धर्म जिसमें हो सबसे वही पूज प्राडी है छत्री वही भरी हो जिसमें निर्भैता की आग सबसे सेष्ट वही प्रामर है हो जिसमें तब त्याग तेजस्वी सम्मान खोजते नहीं गोत्र बतला के पाते हैं जग में प्रशस्ति अपना कर्दब दिखला के हीन मूल की ओर देख जग गलत कहे या ठीक वीर खीच कर ही रहते हैं इतिहाशों में लीक जिसके पिता सूर थे माता कुंती सती कुमारी उसका पलना हुआ धार पर बहती हुई पिटारी सूत वंस में पला चखा भी नहीं जननी का छीर निकला कर्ण सभी यूगों में तब भी अद्भुत वीर तन से समर सूर मन से भावुक सुभाव से दानी जाती गोत्र का नहीं सील का पौरुष का अभिमानी ज्यान ध्यान सस्त्राज सास्त का कर सम्यक अभ्यास अपने गुड़का किया करने आप स्वयम विकास अलग नगर के कोलाहल से अलग पुरी पुरजन से कठिन साधना में उद्योगी लगा हुआ तन्मन से निज समाद में निरत सदा निज करमठता से चूर वन ने कुशुम सा खिला करन जग की आँखों से दूर नहीं फूलते कुशुम मात्र राजाओं के उपोन में अमित बार खिलते वेपुर से दूर कुझ कानन में समझे कौन रहस प्रक्रति का बड़ा अनुखा हाल गुदड़ी में रखती चुन-चुन कर बड़े कीमती लाल